नमस्कार दोस्तों, Crime Tak देख रहे हैं। बात करते हैं धनंजय सिंह पर, कल भी बात की थी, आज भी करते हैं, लेकिन एक बड़ी जबरदस्त चीज सामने आई है। आपको पता है धनंजय सिंह को जिस केस में सजा हुई है, कोई गवाह नहीं था उसमें, यानी कि पलट गया था, और जो शिकायत करता था वो भी पलट गया था, उसके बावजूद उसको सजा हो गई और एक व्हाट्सएप मैसेज ने उसको सजा सुना दी, सजा दिलवा दी। पुलिस भी बैकफुट पर आ गई थी जब कोई सबूत नहीं था, क्लोजर रिपोर्ट दाखिल कर दी गई थी, लेकिन उस वक्त के एक पुलिस अधिकारी थे जिन्होंने कहा इस पूरे केस को रीइन्वेस्टिगेट करो, और अदालत के समक्ष ये सारी बातें रखी और अदालत ने ये माना कि धनंजय सिंह ने ये कांड किया था, इसके बाद सजा हुई है। प्रवेश, वो क्या व्हाट्सएप मैसेज था जिससे, अ, धनंजय सिंह फंस गए और ये पूरे, अ, लपेटे गए?
एक एक मैसेज था जो सिंघल जिसने केस किया था 2020 में, 10 मई 2020 में केस किया था, तो एक व्हाट्सएप मैसेज था, धनंजय सिंह का आदमी मुझे उनके घर पर लेकर आया है, inform to Pulkit sir immediately.
ठीक है,
ये जो एविडेंस है ये एक स्ट्रांग एविडेंस बना इस केस में धनंजय सिंह को सजा दिलाने के लिए। लेकिन जहाँ तक देखा जाए ये केस बड़ा वीक था। चिराग जी कैसे आप मुझे पूछिएगा स्टार्टिंग से, बिल्कुल देखिए जो पहली चीज़ है जिसमें खुद जो जिसने केस किया है, शिकायतकर्ता ने बोल दिया कि मैंने कोई, मैंने ऐसा कोई केस दिया ही नहीं है,
कैसे वीक कैसे था, क्यों?
मतलब ये सबसे शॉकिंग चीज़ है।
ठीक है, उसके बाद
तो फिर हैंड रिटन जो लेटर था वो मैच कराया गया, इसके हैंड से मैच कराया गया, तो पता चला इसने ही दिया है। फिर इसने दलील दी ये व्हाट्सएप मैसेज के लिए कि मेरी गाड़ी खराब हो गई थी तो मेरे को धनंजय सिंह अपने घर लेके गए थे एज ए हेल्पिंग मैन, तो उन्होंने मेरा कोई अपहरण ये सब नहीं किया, उस समय मेरी मानसिक स्थिति ठीक नहीं थी।
तो क्या ऐसा कंप्लेनेंट इसलिए कह रहे थे कि वो डर गए थे धनंजय सिंह से या कोई सेटिंग हो गई थी?
पुलिस, पुलिस का ऐसा कहना है कि हॉस्टाइल हो गया था। पुलिस जो अपने, पुलिस ने जो चार्जशीट फाइल की थी, पुलिस ने जो कोर्ट के समक्ष बोला है, पुलिस ने कहा है कि ये हॉस्टाइल हो गया था। देखिए क्या हो गया, दस मई दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस का जो मामला है, तो क्या हो गया, ये पहले कंप्लेंट करते हैं, बोलते हैं कि इनका धनंजय सिंह का आदमी मुझे आता है साइड पे से अपनी गाड़ी में उठा के लेके जाता है और धनंजय सिंह के घर पे लेके जाता है। धनंजय सिंह जहाँ मुझे गन दिखा के डराते हैं, धमकाते हैं, मुझे गाली देते हैं, उसके बाद मुझे धमकी दिया जाता है कि लो मटेरियल का माल यूज़ करो, इतने इतने पैसे मिलने चाहिए, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो अपने कंप्लेंट में लिखाता है। फिर क्या होता है चिराग जी, पुलिस थोड़े दिन केस चलता है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है तो ये मुकर जाता है, बोलता है मुझे कोई केस नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। फिर मतलब मामले को रफा दफा करना, को गवाह भी मुकर जाते हैं, जो सब है सब मुकर जाते हैं। आयो जो है वो क्लीन चिट देने के लिए राज़ी हो जाता है, आगे लेके जाता है, क्लोजिंग रिपोर्ट फाइल करने जाता है। तब तक वहाँ के जो सीओ थे, सीओ वहाँ उन्होंने, उन्होंने इसको तुरंत वो कर दिया कि नहीं नहीं ऐसे नहीं चलेगा, इसको वापस से री इन्वेस्टिगेशन करो। री इन्वेस्टिगेशन पता किया गया तो पता चला कि इस जो जिसके ऊपर पहले आरोप लगाए थे, जो आरोप धनंजय सिंह का जो राइट हैंड कहा जा रहा था, उसने इसको दस पंद्रह कॉल किए थे, रेगुलर कॉन्टैक्ट में था, सबके मोबाइल लोकेशन सेम पाए गए और यही दो चार चीज़ें थी। और एक जो स्ट्रॉन्ग एविडेंस था, वो स्ट्रॉन्ग एविडेंस क्या था, जो धनंजय सिंह को जो इन्फॉर्म दे रहा था उसका राइट हैंड, वो उसकी कॉल रिकॉर्डिंग मिली। उस कॉल रिकॉर्डिंग में वो बता रहा था, जिसमें ऐसी बात निकल कर आ रही थी, उसको धमका दिया, इसको धमका दिया, इसको, हाँ।
ठीक है, यानी कहने का मतलब यह है कि आप सोचिए कि शिकायतकर्ता मुकर गया, डर की वजह से कहें या किसी और वजह से।
हम्म।
इसके अलावा एक व्हाट्सएप मैसेज पर अदालत ने माना नहीं, ये व्हाट्सएप मैसेज इसी संदर्भ में किया गया था कि शायद उसका किडनैपिंग हो गई थी उस वक्त और इस वजह से किया गया था। आप सोचिए कि दबंगई क्या थी।
और, और ये जो पुलकित है जिसको लिखा था उसने, मोहनलाल सिंघल, मोहनलाल सिंघल वही साइट मैनेजर हैं, उन्होंने अपने बेटे को ये सब चीज़ें फ़ोन पे बताई थी, तो फ़ोन की कॉल रिकॉर्डिंग थी।
ठीक है, फ़ोन रिकॉर्डिंग से सारा मामला ये सेट हुआ। लेकिन सबसे बड़ी सवाल लोगों ने ये भी हमसे पूछा जब हमने वीडियो बनाई कि भैया यूपी में मुख्तार अंसारी को साइडलाइन कर दिया गया है, अतीक को मिट्टी में मिला दिया गया है, राजा भैया और जो दूसरे हैं यानी धनंजय सिंह, इन पर नरमी क्यों बरती जा रही है? ऐसा सोशल मीडिया पर लोग सवाल पूछ रहे हैं, इसके पीछे क्या वजह है?
बिल्कुल, बहुत लोगों ने कल कमेंट किया हमारे वीडियो पे।
एक आदमी जो दबंगई कर रहा है, जो कभी विधायक था, कभी सांसद रहा और उसके बाद मुकदमे दर्ज हुए, तीन शादियां की, खूब पैसे का रौब, क्या ऊपर वालों को मिट्टी में मिलाने का जो एक सपना वो जो कहा था सीएम ने कि मैं मिला दूंगा, तो क्या ऊपर वालों से कुछ सेटिंग है, क्या चक्कर है?
बिल्कुल ऐसा कहा जाता है ना कि जब तक आप पॉलिट यूपी में अगर आप दबंग हो, जब दबंग तब तक ही हो जब तक आपकी पुलिस में अच्छी पकड़ है और सरकार में अच्छी पकड़ है, नहीं तो कोई आदमी दबंग नहीं है।
हम्म, हम्म।
पुलिस तो दो दिन में चाहे तो किसको भी ठीक कर दे और सरकार भी चाहे तो किसी पे भी नकेल कस दे।
हम्म,
तो ऐसा कहा जाता था कि धनंजय सिंह के ऊपर अभी देखिए नौ मुकदमे बचे हैं बस, नौ मुकदमे जिसमें दस थे उसमें से एक अब क्लियर हो गया है, अब नौ मुकदमे बचे। तो ऐसे धीरे धीरे पहले उसके ऊपर बहुत मुकदमे थे, सब धीरे धीरे क्लियर होते गए।
हम्म।
पहला ऐसा केस है जिसमें सजा हुई, लेकिन ये केस भी बड़ा कॉन्ट्रेडिक्ट लग रहा है कोर्ट, क्योंकि देखिए मुझे भी बहुत बहुत हाँ, क्योंकि हाई कोर्ट जाएगा तो बहुत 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 चांसेस है कि वापस से बेल मिल जाए।
इसमें तो भी बेल मिल जाएगी आने वाले वक्त में, क्योंकि ऊपर हाई कोर्ट जाएगा मामला, एक रूटीन है वो।
चिराग जी, फिर दूसरी बात देखने लायक है, कल जेल जब इन्हें कोर्ट से बाहर लाया गया तो इन्होंने कहा गया कि मुझे फर्जी मुकदमे में फंसाया गया है, मैं कोर्ट के जजमेंट के खिलाफ तो कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन ये आपको कुछ ही दिन में बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी।
सवाल ये है कि धनंजय सिंह पर आज तक स्ट्रॉन्ग एक्शन क्यों नहीं लिया गया?
बिल्कुल, ये देखिए आप
अगर क्रिमिनल हिस्ट्री है, यूपी में हो आप, मिट्टी में मिलाया गया अतीक को,
एक बार लिया गया था ना स्ट्रॉन्ग एविडेंस फेक एनकाउंटर करके।
वो तो बड़ी बड़ी विचित्र कहानी है।
<laughs> मतलब मतलब उसमें उसमें 25 पुलिस वाले का नाम सामने आया था, अभी तक वो केस चल ही रहा है, अभी तक उसमें किसी वही हाँ तो लेकिन जो दो एनकाउंटर हुए बेचारे, उनका तो कुछ पता पता नहीं चला, जो दो लोग मर गए।
नहीं नहीं, उसमें बरी हुए थे पुलिस वाले बरी। हम्म, हम्म।
तो ऐसे ही होता है, यूपी पुलिस है, जब रंग दिखाना होता है दिखाती भी है, जब रंग नहीं दिखाना होता है नहीं भी दिखाती। लेकिन सवाल का
नहीं नहीं, क्या इसके पीछे वजह यह है कि जैसे आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट रेज किया कि सरकार में अच्छी पैठ या दूसरा पुलिस में अच्छी पैठ, पैसे की ठसक, क्योंकि पैसा तो इतना मैटर मैटर नहीं करता। अगर सरकार ये चाह ले और अगर आपकी सेटिंग नहीं है पुलिस में, वो चाह ले, कई बार ऐसा होता है, मैंने देखे है, ऊपर वाले को कोई मतलब नहीं होता, नीचे वाले अपने लेवल पर ही एक्शन ले रहे होते हैं।
हम्म। बिल्कुल, आप देख आप देख लिए आप देख लीजिए जब मायावती की सरकार थी तो राजा भैया पे कितनी नकेल कसी गई थी, बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लिए गए थे, सरकार चेंज हुई, ढीलापन आ गया, तुरंत उनको बहुत सारी चीज़ों में बेनिफिट मिलने लगा।
हम्म। हम्म।
तो ये तो बहुत चीज़ है ही कि अगर आप सरकार के सपोर्ट, ये तो मतलब बहुत नेचुरल चीज़ है, वो कोई बोले या ना माने या ना माने। यूपी पॉलिटिक्स में तो बहुत ज़्यादातर देखा गया है कि अगर आप सरकार के साथ हो तो ठीक है या आप नहीं हो, क्योंकि देखिए मायावती के टाइम पे मायावती ने बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लिया था राजा भैया के खिलाफ, सपा की सरकार आई तो चेंज हो गया।
क्या इसके पीछे ये भी वजह है आ, कि जैसे अतीक का अगर इसे कंपैरिजन करें कि उसके खिलाफ तो जबरन उगाही से लेकर बहुत सारे मामले थे और वो दूसरी पार्टी से ताल्लुक रखता था, प्लस आ, आ, और बहुत सारे फैक्टर्स थे। इनके साथ धनंजय सिंह के साथ ये है कि भाई बहुत ज़्यादा हीनियस क्राइम में नहीं शामिल रहे या लोगों को परेशान नहीं किया बहुत ज़्यादा,
नहीं नहीं नहीं, दोनों में दोनों में दोनों में दोनों में बहुत फ़र्क है। अतीक जो था, अतीक ना अपने आसपास के लोगों को भी बहुत परेशान कर रखे रखे रखा था, वो रॉबिन हुड वाली छवि नहीं थी। धनंजय सिंह की कहीं ना कहीं रॉबिन हुड वाली छवि थी अपने आसपास के लोगों में, जो उसकी जनता है, जो उस, उसका उसका जो क्राउड मैनेजमेंट है, जो उसके इलाके के लोग हैं, वो उसे रॉबिन हुड मानते थे, तो उसे लोग पसंद भी करते, तो लोगों की हेल्प भी करता था। वहाँ के आसपास के लोग जो उसे, देखिए कल हमने वीडियो बनाया, उनके पूरे सपोर्टर्स आके बुरा भला बोलने लगे, तो उनके अच्छे खासे सपोर्टर्स थे क्योंकि बहुत सारे लोगों की हेल्प भी करते, तो वहाँ सांसद भी रहे, तो पॉलिटिकली बड़ा अच्छा दबदबा था और बड़ा अच्छा रसूख रखते थे अपने इलाके में।
और सांसद भी रहे हो।
लेकिन जिस तरह का जिस तरह का क्राइम जिस तरह का क्राइम अतीक का था, वो आप कंपेयर नहीं कर सकते, वो उससे आप धनंजय सिंह को नहीं जोड़ सकते, क्योंकि अतीक तो बहुत बहुत ब्रूटल क्रिमिनल था।
नहीं, लेकिन समाजवादी पार्टी की सरकार रही है। ओके,
मतलब वो ऐसे ऐसे क्राइम्स, मतलब ऐसी ऐसी गतिविधियां कि जो मतलब आप समझ लो कि वो हायर लेवल के गैंगस्टर से भी ऊपर के लेवल की जो चीज़ें होती वो करता था ज़बरदस्ती। मतलब इतना दहशत था अतीक का कि अतीक प्रयागराज में कोई निकल के बोल नहीं सकता था उसके बारे में, मतलब इतनी ज़्यादा दहशत थी। धनंजय सिंह में दबदबा था, बाहुबली जो नाम है वो दबदबा था, लेकिन दबदबे के साथ इतनी बड़ी क्राइम हिस्ट्री नहीं थी कि मतलब अतीक जैसा हो, तो अतीक जैसा तो नहीं था।
इसलिए
हाँ, थोड़ा सा नरमी था, क्योंकि देखिए दो तरह की, आप अगर आ, आप अगर हर किसी को परेशान करने लगो, हर किसी से उगाही करने लगो, क्या होता है, दो तरह के दो तरह के गैंगस्टर्स भी होते हैं। एक होता है जो अच्छों को भी परेशान करता है और एक होता है जो बुरों को परेशान करता है सिर्फ, मतलब जिनको पता चल जाए कि ये कुछ बुरा काम, खनन का काम कर रहा है, इसको दबोच लो। तो इस तरह का कुछ मैटर था। आप सेम
नहीं, मेरी कई पुलिस अधिकारियों से बात हुई, जैसे लॉरेंस को लेकर और तमाम लोगों को लेकर, उनका ये नज़रिया रहता है कि देखो इससे देश को क्या फ़र्क पड़ रहा है, ये आपस में लड़ रहे हैं ना, मतलब इनकी दुश्मनी पर्सनल है, वो ठीक है। हाँ, अगर कोई किसी पुलिस वाले पर हमला हो जाए या किसी शरीफ बिजनेसमैन पर हमला हो जाए तो थोड़ा सा पुलिस एक्टिव होती है, सरकार एक्टिव है, सरकार के किसी ऐसे नुमाइंदे पर हमला हो जाए तो ये उन लोगों को हमला नहीं करते, ये अपने आपस में लड़ते हैं, तो इसलिए पुलिस भी ज़्यादा मतलब ये बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन कहा जाए नहीं लेते। लेकिन ऑब्वियसली देखिए आप कानपुर बिकरू कांड क्या था कि वहाँ पुलिस पर अटैक किया गया था और उसको गाड़ी पलट गई थी। कहने का मतलब यह है कि ये सब चीज़ें बहुत ध्यान में रखी जाती हैं।
मतलब आप खुले में लॉ एंड ऑर्डर को धज्जियाँ नहीं उड़ा सकते, मतलब खुले में आप लॉ एंड ऑर्डर की धज्जियाँ नहीं उड़ा सकते। अतीक ने अगर ये जो लास्ट घटना है, जो पा, जो पाल फैमिली थी उनके ऊपर जो हमला करवाया था जिसमें उमेश पाल की हत्या हो गई थी, अगर वो ना करता तो अतीक भी आज शायद मेरे हिसाब से जिंदा रहता। हाँ, तो ये जो ये जो लॉ एंड ऑर्डर का जो मतलब है कि नहीं, आप पुलिस लॉ एंड ऑर्डर, सरकार तो बहुत दूर की बात है, आप एक पुलिस वाले को भी उसमें गोली लगी थी, पुलिस वाले भी घायल हो, तो आपने दिन दहाड़े जो आपने गुंडागर्दी दिखाई, जो आपने पुलिस का दबदबा कम करना चाहा ना, वो नहीं, वो यूपी में मुश्किल है।
सरकार पर अगर आ जाती है सारी चीज़ें,
वो कोई भी, हाँ, वो कितना भी बड़ा गैंगस्टर हो, कितना भी बड़ा माफिया हो, आप इंटरनली बिना पुलिस को बताए, दो तरह का, दो तरह का बोलते हैं ना,
शायद इस वजह से धनंजय सिंह, जैसे हमने देखा अमरमणि त्रिपाठी वाला केस भी देखा, उसमें भी आप देखिए
ऑर्गेनाइज क्राइम, ऑर्गेनाइज क्राइम है जो छोटे लेवल पे वो तो चलता रहता है, लेकिन आप सोचोगे लॉ एंड ऑर्डर बिगाड़ के मैं ऐसा क्राइम कर दूंगा कि पूरी मेरी दहशत पड़ जाएगी, तो ऐसे क्रिमिनल्स को तो यूपी पुलिस अच्छा ठिकाने लगाती है।
चलिए ये वीडियो दोस्तों कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।